हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएचईएल के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों आज के दिन बीएचईएल के स्टॉक में पिचासी पैसे की गिरावट देखने को मिली। स्टॉक ऑलमोस्ट दोस्तों बावन रुपए का आंकड़ा आज के दिन छूता हुआ देखने को मिला, लेकिन अचानक से दोस्तों स्टॉक में गिरावट हुई। आज की गिरावट का कारण क्या था और क्या फिर दोस्तों साठ रुपए का आंकड़ा बीएचईएल का स्टॉक छूता हुआ देखने को मिलेगा और क्या होंगे पंद्रह मार्च के यानी कल के intraday target, stop loss and resistance. तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आज के मैं मार्केट्स की बात करूं तो दोस्तों मार्केट्स में आज एक तूफानी तेजी थी, बट दोस्तों आप कह सकते हैं कि खाली ये तीन सेक्टर्स ही आज तेजी में थे। Nifty mid cap index almost दोस्तों फ्लैट कामकाज करता हुआ देखने को मिला और थ्रू आउट द अब डे की बात करें तो ये नेगेटिव में कामकाज करता हुआ देखने को मिला है। अब देख सकते हैं सारे मिड कैप स्टॉक, चाहे वो भेल, सेल, आप बात कर लीजिए नालको, सेल और बाकी सारे जितने भी आप कह सकते हैं मिड कैप स्टॉक्स है, छोटे छोटे स्टॉक्स है, उन सभी स्टॉक्स में आप कह सकते हैं कि एक गिरावट होते हुए देखने को मिली है और बीएचईएल में भी आज के दिन गिरावट होते हुए देखने को मिली है। जो सिलसिला था तेजी का ऑलमोस्ट फोर्टी एट रुपीज से बावन रुपए तक का लेवल स्टॉक ने छुआ, वो सिलसिला अब खत्म होता हुआ देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों आप कह सकते हैं कि अब स्टॉक आप कह सकते हैं कि ओवरसोल्ड जोन में आ चुका था एंड अब डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं कि बाइंग जोन में स्टॉक ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा और बहुत जल्द साठ रुपए का आंकड़ा आपको देखने को मिल जाएगा। निफ्टी एनर्जी इंडेक्स की अगर बात करें तो दोस्तों निफ्टी एनर्जी इंडेक्स का पार्ट है बीएचईएल एंड वो ऑलमोस्ट दोस्तों आप कह सकते हैं कि सवा सौ अंकों की गिरावट कराए। That's why आप कह सकते हैं कि बीएचईएल के स्टॉक में आज गिरावट होती हुई देखने को मिली है। बीएचईएल का स्टॉक ऑलमोस्ट दोस्तों दो करोड़ शेयर्स आज के दिन बीएचईएल के स्टॉक में ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहे हैं। इक्यावन रुपए का जो लेवल है उसको दोस्तों आप कह सकते हैं कि रिस्पेक्ट दिया है स्टॉक ने। हाँ, इंट्राडे में ये लेवल तोड़ा बट क्लोजिंग दोस्तों इक्यावन रुपए के ऊपर दी है, ये काफी अच्छी क्लोजिंग है एंड ऑलमोस्ट पिचासी पैसे की गिरावट स्टॉक में आज के दिन देखने को मिली है। स्टॉक के अगर दिन की रेंज की बात करें तो पचास रुपए पचपन पैसे तक का लो दोस्तों स्टॉक ने लगाया, बट डेफिनेटली दोस्तों फॉर्चुनेटली आप कह सकते हैं कि लो से ऑलमोस्ट पचास पैसे ऊपर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। इक्यावन रुपए पिचासी पैसे का ओपन दिया, प्रीवियस क्लोज से एकदम पांच पैसे कम, जहां मार्केट्स बिल्कुल फ्लैट थे। जैसे ही मार्केट्स ओपन हुए मार्केट्स में थोड़ा प्रेशर क्रिएट हुआ, बट दोस्तों आप कह सकते हैं कि धीरे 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 मार्केट्स में तेजी हुई और इस तेजी को ड्रिवन कर रहे थे IT stocks and large cap stocks. And आप कह सकते हैं कि इन्हीं इस IT stocks की तेजी के कारण ही आप कह सकते हैं कि बीएचईएल के स्टॉक में आप कह सकते हैं गिरावट होती हुई देखने को मिली है। मिड कैप स्टॉक्स अब धीरे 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 आप कह सकते हैं कि बॉटम आउट होते हुए देखने को मिल रहे थे। सेल की अगर बात करें तो एक सेल नामक स्टॉक था, ऑलमोस्ट हंड्रेड एंड फिफ्टी के आसपास ट्रेड करा था, हंड्रेड पॉइंट फिफ्टी के आसपास, एंड then गिरावट में ऑलमोस्ट नाइनटी एट रुपीज तक का लेवल छुआ है। डेफिनेटली सारे मिड कैप स्टॉक्स में आज के दिन गिरावट होते हुए देखने को मिलेगी। बीएचईएल ऐसा अकेला स्टॉक नहीं था। आज की अगर ब्लॉक डील की बात करें तो आज प्लस ब्लॉक डील हुई है स्टॉक के अंदर। प्लस दोस्तों आप कह सकते हैं एक और कारण था बीएचईएल की गिरावट का, F N O data suggest long unwinding. जब दोस्तों आप कह सकते हैं कि लोग एफएनओ में पोजीशंस क्लियर बनाते हैं, जब वो पोजीशंस आप कह सकते हैं कटती हुई देखने को मिलती है, तब स्टॉक में एक नेगेटिव प्रेशर देखने को मिलता है और वो नेगेटिव प्रेशर आज के दिन देखने को मिला है। इसलिए आप कह सकते हैं कि आज के दिन स्टॉक में लॉन्ग अनवाइंडिंग होते हुए देखने को मिली है।
स्टॉक के अगर टेक्निकल रेटिंग की बात करें तो दोस्तों बियरिश जोन से अब ये न्यूट्रल जोन में ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। कंसोलिडेशन जोन में अब ये स्टॉक जाता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो दोस्तों आज के दिन इसने सपोर्ट्स ज़्यादा प्रेफर किया, आप देख सकते हैं। इक्यावन रुपए पंद्रह पैसे का एक लेवल इसने तोड़ा एंड पचास रुपए तीस पैसे का लेवल नहीं तोड़ा। पचास रुपए पचपन पैसे तक की इसने गिरावट करी। बट डेफिनेटली दोस्तों कल के दिन आपको बावन रुपए पचास पैसे का लेवल ध्यान में रखना है। ये एक काफ़ी तगड़ा आप रेजिस्टेंस है। अगर ये रेजिस्टेंस क्लियर होता है तो स्टॉक आप कह सकते हैं कि तिरपन रुपए सत्तर पैसे तक की जगह भी इंट्राडे में बना सकता है। स्टॉक की अगर डिलीवरी की बात करें तो दोस्तों डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी अच्छा सेटिस्फाइंग है। यस्टरडे 21 परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली है और अमूमन 16 परसेंट की देखने को मिली है। तो डेफिनेटली दोस्तों पाँच परसेंट ज़्यादा है डिलीवरी तो डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छा साइन है कि स्टॉक में अब तेज़ी बनने के संकेत काफ़ी नज़र आ रहे हैं। स्टॉक के अगर प्राइस परफॉर्मेंस की बात करें तो दोस्तों निफ्टी ऑलमोस्ट दोस्तों पंद्रह नौ सौ के आसपास आ गया था एंड then अभी सत्रह हज़ार का लेवल छूने वाला है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं कि एक हफ़्ते में काफ़ी सिनेरियो बदलता हुआ देखने को मिला है एंड आप कह सकते हैं कि थ्रू आउट अगर अपन तीन साल की बात करें तो स्टॉक ने नेगेटिव रिटर्न दिया है। बट दोस्तों डेफिनेटली अब ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो गया और अब मुझे लगता है कि स्टॉक फिर अब तेज़ी करने के चांसेस बनेंगे और साठ रुपये का आंकड़ा विद इन टू और थ्री मंथ्स डेफिनेटली दोस्तों बीएचएल के स्टॉक में आता हुआ देखने को मिल सकता है। स्टॉक के दोस्तों मैं चार्ट्स पर आ गया हूँ। एक साल के मैंने चार्ट्स खोले। स्टॉक पहले दोस्तों अस्सी रुपए का आंकड़ा छुआ देन गिरावट करा रिजल्ट आए देन फिर तेज़ी करा एंड देन फिर गिरावट करा। बट यहाँ पर दोस्तों अगर स्टॉक वापस आता तो आप कह सकते हैं कंसोलिडेशन जोन बन जाती है। बट यहाँ पर नेगेटिव ब्रेकडाउन आया और ये ब्रेकडाउन आप कह सकते हैं कि ये सपोर्ट पर आता हुआ देखने को मिलेगा और वापस से दोस्तों स्टॉक अस्सी रुपए का आंकड़ा छूता हुआ देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर अपन ये लाइन माने तो आप देख सकते हैं फिर स्टॉक अस्सी रुपए का आंकड़ा छूने के लिए रेडी हो रहा है। क्योंकि जब आखिरी बार जब अप्रैल में BREAKOUT आया था तो ऑलमोस्ट अस्सी रुपए तक स्टॉक गया था। एंड फिर दोस्तों आई थिंक अप्रैल का भी महीना चालू होने वाला है तो अप्रैल के महीने में अस्सी रुपए का तक का लेवल स्टॉक दिखा सकता है। एकदम दोस्तों आप कह सकते हैं कि एक साल पहले यही सब स्टॉक ने दोहराया था, ऑलमोस्ट इसी लेवल पर स्टॉक ट्रेड कर रहा था एंड अस्सी रुपए तक की जगह स्टॉक में बनते हुए देखने को मिली थी। स्टॉक के दोस्तों मैं छह महीने के चार्ट पर आ गया हूँ, अस्सी रुपए से गिरकर ये पचास रुपए के जोन पर आ गया। तो डेफिनेटली एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड जोन में ट्रेड कर रहा है ये स्टॉक और डेफिनेटली आप स्टॉक में बाइंग कर सकते हैं। कल के अगर लेवल्स की बात करें दोस्तों, कल के दिन बावन रुपए के लेवल्स पर आपको स्टॉक में खरीदारी करनी है। हायर साइड पर पंद्रह मिनट इसको सेटल होने में आपको वेट करना होगा। अगर दोस्तों आपको डिप में मिले तो, तो भी बाइंग कर सकते हैं और हायर लेवल पर मिले तो भी बाइंग कर सकते हैं। पचास रुपए का आपको एक अहम स्टॉप लॉस लगा के चलना है। अगर उसके नीचे स्टॉक जाता है तो आप कह सकते हैं कि गिरावट फिर बन सकती है। तो डेफिनेटली पचास रुपए के स्टॉप लॉस के साथ आपको बीएचएल के स्टॉक में खरीदारी करनी है एंड चौपन रुपए तक के टारगेट आपको बीएचएल के स्टॉक में कल के दिन देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video. Overall मैं बीएचएल के स्टॉक में बुलिश हूं, काफी ज्यादा गिर चुका है एंड अब गिरा अब तेजी की गुंजाइश स्टॉक में बनती हुई देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.